नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर फिर से लेकर आ गए हैं आपको gk के वन लाइनर। हमारा टारगेट है आपको एक महीने में 3000 gk के वन लाइनर कराने का। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रोज ये 8 बजे एक वीडियो आता है, मुश्किल से 10 से 15 मिनट का ये वीडियो रहता है, ये आप मिस मत करिए। इसमें मिक्स क्वेश्चन होते हैं, आपका कोई भी टॉपिक नहीं छूटेगा और बहुत ही शानदार चुनिंदा क्वेश्चन होते हैं। तो प्लीज़ कोशिश करिए पूरा वीडियो देखने के लिए, शिद्दत से 10 से 15 मिनट अपनी पढ़ाई को दीजिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन, जनगणना किसके अंतर्गत वर्णित है? तो संघ सूची के अंतर्गत जनगणना वर्णित है। भारत का संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है? तो राज्य संघ के रूप में भारत का संविधान भारत को वर्णित करता है। मछलियों के यकृत में कौन सा विटामिन होता है? तो मछलियों के यकृत में विटामिन डी पाया जाता है। क्षुद्र ग्रह किसके बीच देखे जाते हैं? तो मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रह देखे जाते हैं। तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर स्थित है। बाबरनामा के लेखक कौन है? बाबर नामा के लेखक बाबर ही हैं, बाबर ने ही इसको लिखा है। बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई है? यदि आप में से किसी को भी पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो दूरी का मात्रक है प्रकाश वर्ष। मानव शरीर का सामान्य तापक्रम कितना होता है सेल्सियस में? तो 37 डिग्री सेल्सियस लगभग। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह जफर द्वितीय अंतिम मुगल सम्राट था। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी जी ने यह नारा दिया था। राशियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो 12 राशियां होती हैं। आपकी राशि कौन सी है? यदि आप हिंदू धर्म से संबंधित हैं तो आप लोग जानते होंगे, तो कृपया कमेंट करके बताइए, देखते हैं आपकी राशि कौन सी है, आपको पता है या नहीं। एंजाइम मूल रूप से क्या है? तो एंजाइम प्रोटीन होते हैं। सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। बिंदुसार किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का शासक था बिंदुसार। लिंगराज मंदिर कहां पर स्थित है? भुवनेश्वर में स्थित है लिंगराज मंदिर। मकाऊ देश की मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो मकाऊ देश की मुद्रा पटाका है। सिनेमा का आविष्कार किसने किया? तो निकोलस और जीन लुथिये ने सिनेमा का आविष्कार किया। किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं और 88 दिन में सूर्य की परिक्रमा कर लेता है? तो बुध ग्रह है जो कि 88 दिन में कर लेता है, उसका कोई भी उपग्रह नहीं है। हर्ष का राजकवि कौन था? तो बाणभट्ट हर्ष का राजकवि था। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया? तो एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया।
विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। दक्षिण अमेरिका में चारागाह को क्या कहा जाता है? तो पंपास मैदान आपने सुना होगा, चारागाह पंपास दक्षिण अमेरिका में। भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? तो यूनानियों ने चलाई। और आपको बता दूं सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कुषाणों ने भी चलाए थे। अब आपको जो ऑप्शन आता है उस हिसाब से आपको लगाना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो बदरुद्दीन तैयब जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। राज्य अपहरण नीति को किसने क्रियान्वित किया? लॉर्ड डलहौजी ने, आपने सुना होगा डलहौजी की हड़प नीति, फूट डालो शासन करो। आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो दादा भाई नौरोजी आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। सुंडा जल डमरू मध्य किसके बीच में है? तो जावा तथा सुमात्रा के बीच में स्थित है सुंडा जल डमरू मध्य। राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन राष्ट्रीय आय का आकलन करती है। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 1931 ईस्वी में गांधी इरविन समझौता हुआ था। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दो। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। हमें 3000 क्वेश्चन आपको कराने हैं, आपके 3 महीने में कम से कम 9 से 10 हजार क्वेश्चन कराने का टारगेट है, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना। विश्व बैंक का मुख्यालय कहां स्थित है? तो वॉशिंगटन डीसी में विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग, जिसका नाम परिवर्तित करके रख दिया है, प्रधानमंत्री योजना आयोग या नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। अर्थशास्त्र का जनक कौन है? तो एडम स्मिथ अर्थशास्त्र के जनक हैं। शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आता है? तो शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। इंडिया हाउस कहां है? तो लंदन में इंडिया हाउस है। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रस ऑक्साइड N2O लाफिंग गैस का रासायनिक नाम है। भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में भारत का पहली बार बैंकों का भारत में राष्ट्रीयकरण हुआ। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो विशाखदत्त मुद्रा राक्षस के लेखक हैं। रूसी क्रांति कब हुई थी? तो सर 1917 ईस्वी में रूसी क्रांति हुई थी। यह हो गया क्वेश्चन। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का काम है किसी भी विधेयक को धन विधेयक है या नहीं यह प्रमाणित करना। मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? इंग्लैंड ने हमारे देश पर राज किया, इसलिए याद होना चाहिए, रॉबर्ट वॉलपोल। और ये आपका आरआरबी ग्रुप डी में क्वेश्चन आया हुआ है। आजाद हिंद फौज का संगठ-, गठन कब हुआ था? तो सन 1942 ईस्वी में आजाद हिंद फौज का गठन हुआ था। कमेंट करके बताइए 1942 में और क्या हुई थी, कौन सी बड़ी जो है घटना हुई थी जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है।
लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इब्राहिम लोधी लोधी वंश का अंतिम शासक था। लोधी वंश का अंतिम शासक हो चुका है। गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर है? तो शरावती नदी पर है आपका जोग गरसोप्पा जलप्रपात। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहां पर है? तो राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान गोवा में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म कहां पर है? तो अंबाला में स्थित है। अंबाला किस राज्य में पड़ता है? कमेंट करके बताइए जरा, अंबाला किस राज्य में पड़ता है। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है तो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होता है। हमारे उपराष्ट्रपति जी का नाम कमेंट करके बताइए। भारत में प्रतिवर्ष सेना दिवस मनाया जाता है तो भारत में प्रतिवर्ष सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। रक्तचाप धमनियों में कैसा होता है? तो धमनी में हमेशा रक्तचाप उच्च होता है, सिराओं की अपेक्षा सिराओं में कम होता है, याद रखना। चक्रवात किसके कारण आता है? तो निम्न दाब, जब प्रेशर वायुमंडलीय दबाव कम होता है, दाब कम होता है, तब चक्रवात आता है, याद रखिएगा। भारत में प्रथम रेल किसके शासनकाल में चली? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में सबसे पहले रेल चली थी। 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? तो अकबर और हेमू के बीच में लड़ी गई थी। सन भी याद रखना, सन पूछा जा सकता है। पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर हेमू 1556, तीन चीज याद रखना है। मानसरोवर झील कहां स्थित है? तो मानसरोवर झील आपकी तिब्बत में स्थित है। कमेंट करके बताइए मानसरोवर झील के निकट से कौन कौन सी नदियां निकलती हैं जो भारत में बहती है। देखते हैं आप में से कितने लोग जागरूक हैं। मानसरोवर झील के निकट से कौन कौन सी नदियां निकलती हैं जो भारत में बहती हैं। विश्व विजयनगर किस नदी के तट पर है? तो विजयनगर जो है आपका तुंगभद्रा नदी के तट पर है, याद रखिएगा। बहमनी राजाओं की राजधानी क्या थी? तो गुलबर्गा बहमनी बहमनी राजाओं की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन देखिए, तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तड़ित उत्पन्न होता है विद्युत विसर्जन के द्वारा। रेबीज नामक रोग किसके द्वारा होता है? तो रेबीज नामक रोग विषाणु या वायरस के द्वारा होता है। किस जानवर के तहत थ्रू फैलता है? हमें रेबीज कमेंट करके बताइए। मानव का सामान्य रक्तदाब ब्लड प्रेशर कितनी बार क्वेश्चन आएगा, आता रहेगा, करोड़ों बार आया भी है, 120 80। शहद में मुख्यतः क्या होता है? तो कार्बोहाइड्रेट शहद में मुख्यतः पाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों का संघ भारत को कहा गया है? तो राज्यों का संघ अनुच्छेद एक में संविधान के भारत को कहा गया है, याद रखिएगा। कमेंट करके बताइए किस संविधान के तहत नए नए राज्यों का गठन हो सकता है, जैसे कि तेलंगाना बना, और भी जो राज्य बने, मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ बना, ठीक है, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड बना अलग होकर, ऐसे अलग अलग राज्य जो बने हैं, किस संविधान के किस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर है? तो विक्टोरिया जलप्रपात आपका जाम्बेजी नदी पर स्थित है। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी, गुलाम वंश की शासिका थी और गुलाम वंश की जो है प्रथम मुगल महिला शासिका भी थी।
भारत में सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किए? तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बता दी, सबसे पहले यूनानियों ने सिक्के जारी किए थे और शुद्ध सोने के सिक्के सबसे पहले कुषाण वंश के शासकों ने जारी किए थे। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण क्या है? तो सूर्य में जो है नाभिकीय संलयन होता है। विखंडन और संलयन में बहुत कंफ्यूज होते हैं, याद रखना संलयन होता है। सिख गुरु अंगद देव ने किसकी जीवनी लिखी? तो अंगद देव जी ने गुरु नानक जी की जीवनी लिखी है। अगला क्वेश्चन, रोम जो शहर है वो किस नदी के किनारे है? तो रोम शहर जो है टाइबर नदी के किनारे है। यह आपका विश्व भूगोल का क्वेश्चन है। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा दिए जाने चाहिए? तो चौदह दिन के अंदर यदि कोई धन विधेयक है तो राज्यसभा से पास होकर लोकसभा में आ जाना चाहिए। चोल राजाओं की राजधानी क्या थी? तो चोल राजाओं की राजधानी तंजौर। याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ये हो गए आपके क्वेश्चंस यहां पर समाप्त। दोस्तों यदि आपको रोज चाहिए ये सौ क्वेश्चंस तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और पुराने वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से भी देख सकते हो। सौ सौ क्वेश्चंस के कम से कम नहीं तो पच्चीस से तीस वीडियो तो ऑलरेडी अपलोड हैं, मतलब आपके तीन हजार क्वेश्चन तो ऑलरेडी अपलोडेड हैं। जिसको देखना हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, जाके देख के आना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करो, पुराने स्टूडेंट प्लीज वीडियो को शेयर कर दो और नए स्टूडेंट भी वीडियो को शेयर करो यदि आपको आगे भी ऐसे क्वेश्चन चाहिए। मिक्स क्वेश्चन रहते हैं, छांट छांट के क्वेश्चन लाते हैं, भरोसेमंद क्वेश्चन रहते हैं, सभी के आंसर बिल्कुल एकदम दस बार चेक करके लाते हैं आपके लिए, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।